नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। कश्मीर से अलग होने के चार साल बाद पहली बार वोट डालेंगे कारगिल के लोग, आम आदमी पार्टी ने भी उतारे उम्मीदवार। दोस्तों, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने और राज्य के पुनर्गठन के बाद केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के कारगिल में पहली बार चुनाव हो रहे हैं। Ladakh autonomous hill development council के इस चुनाव में कारगिल हिल काउंसिल की छब्बीस सीटों के लिए दस सितंबर को मतदान होना है। इसके लिए मंच सज चुका है। छब्बीस सीटों से अठासी उम्मीदवार मैदान में हैं। हिल काउंसिल की सत्ता के लिए भारतीय जनता पार्टी, बीजेपी, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच त्रिकोणीय मुकाबला है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार बतौर निर्दलीय चुनाव मैदान में है। वहीं दिल्ली और पंजाब की सत्ताधारी आम आदमी पार्टी ने भी चार सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। आम आदमी पार्टी से मोहम्मद हुसैन पोएन सीट से चुनाव मैदान में है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जी ट्वेंटी समिट के लिए भारत आएंगे कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो, लेकिन इस बात पर जताई नाराजगी। जी हां दोस्तों, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो भारत में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। समिट में शामिल होने की पुष्टि करने के साथ ही उन्होंने यूक्रेन को इसमें शामिल नहीं किए जाने पर निराशा व्यक्त की है। हाल ही में यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की के साथ टेलीफोन पर बातचीत में ट्रूडो ने यह सुनिश्चित करने का वादा किया कि कीव की चिंताओं पर उचित ध्यान दिया जाए और महत्वपूर्ण वैश्विक आर्थिक मंच से गैर मौजूदगी के बावजूद दुनिया यूक्रेन के साथ खड़ी है। ट्रूडो ने जेलेंस्की से कहा था कि मैं जी ट्वेंटी समिट में शामिल होऊंगा, लेकिन मुझे निराशा है कि आपको इसमें शामिल नहीं किया जाएगा, लेकिन हम आपके लिए दृढ़ता से बोलेंगे। हम यह सुनिश्चित करना जारी रखेंगे कि दुनिया आपके साथ खड़ी हो। यूक्रेन भी कनाडा के समान ही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गाड़ी पर जाति धर्म लिखवाना कानून का उल्लंघन, शीशे पर देवी देवताओं के स्टिकर लगाने पर कटेगा चालान, पुलिस पत्रकार एमएलए को भी छूट नहीं। जी हां दोस्तों, सड़क पर अपना रोब झाड़ने के लिए कोई अपनी गाड़ी पर विधायक पत्रकार जैसे शब्द लिखवा लेता है तो कोई अपना सरनेम और धार्मिक स्टिकर चिपका देता है। उत्तर प्रदेश में पुलिस इन दिनों ऐसी गाड़ियों के खिलाफ अभियान चला रही है। बाइक और कार पर ऐसा कुछ भी लिखवाना कानून का उल्लंघन है। बहुत से लोग तो रोक के बावजूद अपनी गाड़ी के शीशे पर ब्लैक फिल्म, प्रेशर हॉर्न और हूटर तक लगवा लेते हैं। कानून के मुताबिक ऐसी गलती करने पर जेल तक हो सकती है। दोस्तों, गाड़ियों की नंबर प्लेट के लिए सरकार ने नियम बना रखे हैं। नंबर प्लेट का डिजाइन, साइज, कलर सब कुछ तय है। इसके बावजूद कोई नंबर प्लेट पर ही फैंसी लाइंस लिखवा लेते हैं तो कोई अपने सरनेम या पद लिखवाकर रोब दिखाते हैं, लेकिन कानूनी तौर पर यह अपराध की श्रेणी में आता है और पुलिस कार्रवाई कर सकती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया इक्यावन हजार लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर, कहा रोजगार देना हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को रोजगार मेले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नवनियुक्त कर्मियों को इक्यावन हजार से अधिक अपॉइंटमेंट लेटर बांटे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने नवनियुक्त कर्मियों को संबोधित भी किया। इस मौके पर PM Modi ने कहा कि आजादी के इस अमृतकाल में देश की आजादी की और देश के कोटि कोटि जनों के अमृत रक्षक बनने पर आप सबको बहुत बहुत बधाई। आज जिन युवाओं को नियुक्ति पत्र मिल रहा है वो देश की सेवा के साथ साथ देश के नागरिकों की रक्षा भी करेंगे, इसलिए एक तरह से आप इस अमृतकाल के जन और अमृत रक्षक भी हैं।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 2 सितंबर को लॉन्च होगी भारत की पहली स्पेस ऑब्जर्वेटरी। इसरो ने बताया कब उड़ेगा आदित्य एल वन। जी हां दोस्तों, इसरो 2 सितंबर 2023 की सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर Aditya L one mission launch करने जा रहा है। यह भारत की पहली अंतरिक्ष आधारित ऑब्जर्वेटरी है। लॉन्चिंग श्री हरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से की जाएगी। इस यात्रा के दौरान आदित्य एल वन पंद्रह लाख किलोमीटर की यात्रा तय करेगा। यह चांद की दूरी से करीब चार गुना ज्यादा है। लॉन्चिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा P S L V XL rocket, जिसका नंबर है P S L V C सत्तावन है। आदित्य अपनी यात्रा की शुरुआत लोअर अर्थ ऑर्बिट एल ई ओ से करेगा। इसके बाद यह धरती की गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र यानी कि स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस से बाहर जाएगा। फिर शुरू होगा क्रूज फेज। दोस्तों यह थोड़ी लंबी चलेगी। इसके बाद इसे हेलो ऑर्बिट में डाला जाएगा, जहां पर एल वन पॉइंट होता है। यह पॉइंट सूरज और धरती के बीच में स्थित होता है, लेकिन सूरज से धरती की दूरी की तुलना में मात्र एक फीसदी है। इस यात्रा में इसे एक सौ सत्ताईस दिन लगने वाले हैं। दोस्तों सूरज हमारा तारा है, उससे ही हमारे सौरमंडल को ऊर्जा यानी कि एनर्जी मिलती है। इसकी उम्र करीब चार सौ पचास करोड़ साल मानी जा रही है। धरती से इसकी दूरी करीब पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। बिना ऊर्जा, बिना सौर ऊर्जा के धरती पर जीवन संभव नहीं है। सूरज की ग्रेविटी की वजह से ही इस सौरमंडल में सभी ग्रह टिके हुए हैं, नहीं तो वो कब का सुदूर गहरे अंतरिक्ष में तैर रहे होते, ऐसा खगोल वैज्ञानिक कहते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, फ्रांस के स्कूलों में फुल बुर्के पर बैन लगेगा। फ्रांसीसी शिक्षा मंत्री बोले, क्लासरूम में कपड़ों से न हो धर्म की पहचान, मुस्लिम समुदाय हुआ नाराज। जी हां दोस्तों, फ्रांस के सरकारी स्कूलों में लड़कियों के अबाया पहनने पर बैन लगाने का फैसला किया है। फ्रांस के शिक्षा मंत्री गैब्रियल अटोल ने टीवी चैनल टी एफ वन को दिए एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि हमने यह तय किया है कि सरकारी स्कूलों में अबाया नहीं पहनाया जाएगा। अबाया एक तरह का फुल बुर्का होता है। उन्होंने कहा कि जब आप क्लासरूम में जाएं तो आपके धार्मिक पहचान कपड़े देखकर तय नहीं होने चाहिए। यह कदम फ्रांसीसी स्कूलों में अबाया पहनने पर महीनों की बहस के बाद आया है, जहां महिलाओं के हिजाब पहनने पर लंबे समय से प्रतिबंध लगा हुआ है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, तेजस्वी यादव हाजिर हो, अहमदाबाद कोर्ट ने जारी किया समन, 22 सितंबर को पेशी के लिए बुलाया। जी हां दोस्तों, अहमदाबाद की एक मेट्रोपॉलिटन अदालत ने बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को उनकी एक कथित टिप्पणी को लेकर दायर मान आपराधिक मानहानि मामले में सोमवार को समन जारी किया है। तेजस्वी यादव ने कथित तौर पर कहा था कि सिर्फ गुजराती ही ठग हो सकते हैं। अतिरिक्त मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट डीजे परमार की अदालत ने राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता तेजस्वी यादव को भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत उनके खिलाफ दायर मामले में 22 सितंबर को पेश होने के लिए समन जारी किया है। अदालत ने अहमदाबाद के सामाजिक कार्यकर्ता और व्यवसायी हरीश मेहता की शिकायत के आधार पर दंड संहिता प्रक्रिया दंड संहिता की धारा दो सौ दो के तहत यादव के खिलाफ जांच की थी और राजद नेता को तलब करने के लिए पर्याप्त आधार पाया था। मेहता ने इस साल 21 मार्च को बिहार की राजधानी पटना में मीडिया के सामने दिए गए यादव के बयान के सबूत के साथ अदालत में अपनी शिकायत दाखिल की थी।